नमस्कार, मैं doctor Gopal Lohia, homeopath, acupuncturist and Bach flower therapist. आज का सब्जेक्ट जो है, कई बार ऐसा होता है कि आपको जब बीमारी हो जाती है, आप डॉक्टर के पास जाते हो, ट्रीटमेंट भी लेते हो छः महीने साल भर तक या जो भी रिक्वायर पीरियड है उसके लिए, फिर भी आप ठीक नहीं होते हो। तो तो इसमें प्रॉब्लम्स क्या आ सकते हैं? Why you are not cured completely? आपने एफर्ट्स डाले, पैसे डाले, समय डाला और फिर भी आप ठीक नहीं हुए, तो इसमें किसकी गलती है? हम वन बाय वन एक एक चीज़ डिस्कस करेंगे क्योंकि यह बहुत ज़रूरी है। आपको जब बीमारी होती है तो आप ट्रीटमेंट भी करते हो लेकिन ठीक नहीं होते हो और बस आप डॉक्टर्स बदलते रहते हो और यही सिलसिला चलते रहता है। तो पहला जो पॉइंट है मेरा वो है सिलेक्शन ऑफ द डॉक्टर. जो ये प्रोसेस ऑफ गेटिंग क्यूर्ड है, डॉक्टर और पेशेंट की 50-50% पार्टनरशिप होती है। डॉक्टर्स जितने एफर्ट्स डालेगा उतने पेशेंट्स ने भी डालने ज़रूरी है। नो डाउट ये सिर्फ क्रॉनिक केसेस में वर्क करता है। जब कोई बहुत एक्यूट इमरजेंसी होती है तो 100% डॉक्टर का ही रोल रहता है। ये मैं बता रहा हूँ क्रॉनिक केसेस में कि जो लिंगरिंग केसेस रहती है, लॉन्ग टर्म केसेस रहती है, जिसके लिए आप काफ़ी कोशिश कर चुके हो लेकिन वो ठीक नहीं हो रही है, ऐसी केसेस की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। तो ये डॉक्टर पेशेंट की 50-50% पार्टनरशिप है। जितने एफर्ट्स डॉक्टर डालेंगे उतने ही आपको भी डालना ज़रूरी है। आप अगर कुछ नहीं करोगे तो शायद आप 50% ही ठीक होंगे और ट्रीटमेंट के बाद में हो सकता है आपकी बीमारी पूरी रिलैप्स भी हो जाए। फिर अगला पॉइंट आता है इसमें कि आपकी जो बीमारी है उसके लिए आप कौन से पैथी का डॉक्टर चूज़ कर रहे हो। आपको अगर कोई एक्यूट जैसे फीवर आ गया है, कोई इन्फेक्शन है और आप उसके लिए कोई होम्योपैथी आयुर्वेदा में जाएंगे तो हो सकता है आपको थोड़ा समय ज़्यादा लग सकता है, लेकिन एलोपैथी में उसका इलाज बेहतर होकर आप फटाफट ठीक हो सकते हो। लेकिन अगर आपको क्रॉनिक डिजीज़ है, पुरानी बीमारी है, तो आपको एलोपैथी में सिर्फ पैलिएटिव ट्रीटमेंट ही मिल सकती है। मतलब अ, सभी बीमारियों में नहीं एप्लीकेबल है, लेकिन जो पुरानी है जैसे माइग्रेन है, एसिडिटी है, कॉन्स्टिपेशन है, गैस है, वात की कंडीशन है, ऑस्टियोआर्थराइटिस कोई स्किन डिजीज़ है, एक्जिमा है, कोड है, मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर्स है, पीसीओडी है, अनगिनत नाम ले सकते हैं यहाँ पर कि जो एलोपैथी में सिर्फ उसके लिए पैलिएटिव ट्रीटमेंट है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स, Allopathy can suppress very nicely but cure is difficult. लेकिन आपको, आप कोई भी एलोपैथिक डॉक्टर के पास जाओगे तो वो आपको ये नहीं बताएंगे कि भाई ये फलानी बीमारी के लिए, ये फलानी बीमारी के लिए आपको होम्योपैथी में जाना चाहिए। कोई रेयर ही बताते हैं, लेकिन अगर आपको खुद को नॉलेज है तो आपको selection of pathy is also important. आप रिसर्च करिए, गूगल पे रिसर्च करिए, अपने फ्रेंड सर्कल में पूछिए, जो जानकार है उसी से पूछना है, किसी को भी पूछ के कोई कुछ भी सलाह दे देगा। तो जानकारी अच्छी जगह से लीजिए and select the proper pathy for the treatment of your. आपने पैथी भी सिलेक्ट कर लिया, लेकिन फिर फॉलोअप। अभी क्या होता है, मेरी जो प्रैक्टिस है उसमें मैं प्राय देखता हूँ लोग पंद्रह दिन के फॉलोअप का डेट दिया हुआ रहता है, तीन हफ्ते के बाद, एक महीने के बाद, दो महीने के बाद आते हैं। फिर एक उनका फिक्स कारण रहता है, डॉक्टर साहब मैं गांव चला गया था, डॉक्टर साहब मैं बीमार था, डॉक्टर साहब बहुत बिज़ी चल रहा हूँ। ये सब कुछ नहीं होता है, बस आलस होता है, दवाई पड़ी रहती है, आजकल करते करते दिन निकल जाते हैं और फिर आपको जो बेनिफिट होना चाहिए ट्रीटमेंट का वो नहीं होता है। आपको रेगुलर फॉलोअप रहना चाहिए। रेगुलर फॉलोअप के लिए आपको जो डॉक्टर ने डोजेस बताया आपको, अगर दिन में तीन बार बताया है तो आपको तीन बार लेनी भी चाहिए। क्या होता है, हम एक डोज भूल जाते हैं तो पंद्रह दिन की दवाई में एक डोज भूलना तो ये तीन हफ्ते तक खींचा जाता है, तो डिज़ायर्ड इफ़ेक्ट कम होता है, आपकी बीमारी ठीक नहीं होती है, उसको समय लग जाता है उतना। कोई कोई लोग क्या करते हैं, ट्रीटमेंट लेते हैं, डोजेस भी ठीक रहते हैं, लेकिन थोड़ा ठीक लगने के बाद भी तुरंत दवाई बंद कर देते, नहीं अब मैं ठीक हूँ, अब कोई ज़रूरत नहीं है दवाई की, and they stop the medicine. वहीं पे गड़बड़ होती है। आपको डॉक्टर जब तक नहीं नहीं बोलेगा तब तक दवाई लेना है, और जो अच्छा डॉक्टर है वो आपको पता भी देगा कि now enough, आप अभी दवाई बंद कर सकते हैं। उतनी देर तक आपको दवाई लेनी चाहिए, नहीं तो वो क्योर इनकम्प्लीट रह जाती है, पूरा ठीक नहीं होता है, फिर बीमारी रिलैप्स होती है और आप खुद को तो ब्लेम करोगे नहीं, आप डॉक्टर को ही ब्लेम करोगे कि फलाने डॉक्टर के पास गया था, थोड़े दिन ठीक लगा, लेकिन मेरी तो बीमारी वापस आ गई, मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो अपने आप को भी कभी चेक कर लिया करें कि आपने कितनी अच्छे से दवाई ली है। फिर होता है परहेज़। आपकी बीमारी के हिसाब से आपको परहेज़ भी बोला जाता है। आपको अगर एसिडिटी है तो आपको आउटसाइड फूड और तीखा स्पाइसी खाना आपको डॉक्टर बोलेंगे कि कम खाओ या बंद करो। फिर अगर आपको ब्लड प्रेशर है तो सॉल्ट इंटेक कम बोलेंगे, आपको एक्सरसाइज बोलेंगे। अगर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस है तो वॉकिंग एक्सरसाइजेज ये कंपलसरी होती है। मतलब बीमारी के हिसाब से आपको डाइट भी बताया जाता है। इफ़ यू डोंट फॉलो तो आपकी जो मेडिसिन है वो एंटीडोट हो जाएगी या उसका इफ़ेक्ट जितना आना चाहिए उतना नहीं आएगा, तो भी आप ठीक नहीं हो सकते, आप पूरी तरह रिकवर नहीं हो सकते। तो ध्यान रहे, आपको डाइट का भी उतना ही ध्यान देना है। कभी कभार गलती हो जाती है तो it's okay, but not on regular basis. You should be serious about your treatment, your diet, your exercises and also your mental and emotional health. Mental emotional health में क्या होता है कि डॉक्टर बोलता है कि ज़्यादा चिंता मत करो, ठीक हो जाओगे आप। लेकिन मेरा तो एक पेशेंट था कि वो रहती थी यहाँ पर और उसकी बेटी रहती थी यूएस में, और वो यहाँ से चिंता करती थी, बेटा खाना खा लिया क्या, तेरे बच्चों ने खाना खा लिया क्या, इसने किया क्या, उसने, अरे उधर दिन है तो इधर रात है, इधर रात है तो उधर दिन है, तो इसका तो पूरा चौबीस घंटा इसी में निकल जाता था चिंता करने करने में, और वो फिर उसको काफ़ी बीमारियाँ होगी क्योंकि उसकी नींद ही नहीं हो पा रही थी। तो ये अननेसेसरी का जो स्ट्रेस है उसे आपको समय रहते ही ठीक कर लेना चाहिए। अगर आपसे वो नहीं हो रहा है कि स्ट्रेस को कैसे कम करना है, तो हमारे पास दवाई है ना, होम्योपैथी में है, BachFlower में अच्छी मेडिसिन्स है। अगर इससे भी नहीं होता है तो साइकियाट्रिस्ट मेडिसिन है, कोई बुराई नहीं है उसमें साइकियाट्रिस्ट में जाने के लिए। लेकिन जब तक होम्योपैथी BachFlower से हो जाता है आपको ज़रूरत ही नहीं है कहीं जाने की। अगर शुरुआत में ही आप ले लेते हो तो इसी में आपकी बीमारी ख़त्म हो जाती है। तो पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड रखना भी बहुत ज़रूरी है। आपके विचार भी बदलने चाहिए। आपके अगर रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम्स होंगे तो उनको भी सॉल्व कर लेना चाहिए। आपके वर्क प्लेस पे अगर कुछ प्रॉब्लम होगा तो उसे भी सॉल्व कर लेना चाहिए। और अपनी जो खर्चे है उसको मर्यादित रखना चाहिए ताकि आपको फ्यूचर में स्ट्रेस नहीं आए। तो ये कुछ बातें थी कि जिसे आपको जिसे आपको रोज़ करना चाहिए और ट्रीटमेंट के दौरान तो ये सब फॉलो करना ही करना है आपको। कुछ कुछ लोगों को कैसा होता है कि उनको हम बताते हैं कि तेरा बीपी भाई वन एटी हंड्रेड टेन है, तो वो सीरियसली लेती नहीं, मतलब अरे मुझे कुछ हो ही नहीं रहा है डॉक्टर साहब, आप बता रहे हो इतना बीपी है। अरे लेकिन मैं बता रहा हूँ आपका रीडिंग बहुत ज़्यादा है, you need to take medicine. नहीं नहीं डॉक्टर साहब मुझे तो कुछ हो ही नहीं रहा है, मेरा तो सब अच्छा ही चल रहा है। और यकीन मानिए मेरे अभी तक मैंने तीन चार पेशेंट्स ऐसे गंवा दिए कि जो मेरा सुन नहीं रहे, उनका बीपी ज़्यादा है, उनको पैरालिसिस का अटैक आया, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, तीन तीन बार तक ये रिपीट हुआ और वो लास्ट में एक्सपायर भी हो गए। कभी-कभी शुगर लोगों की 400-500 रहती है, एच बी ए वन सी बारह तेरह चौदह रहता है, यूरिन में शुगर रहती, they are not serious about their diet, they are not serious about their disease. कुछ नहीं हो रहा मुझे कुछ, अरे जब होगा आपको तभी बहुत लेट हो चुका होगा। You need to take care of your disease और योर पैथोलॉजिकल जो रिपोर्ट्स है उसको आपने रिस्पेक्ट करना चाहिए। आपके रिपोर्ट में बता रहा है मतलब बीमारी शरीर में है, वो धीरे-धीरे आपके ऊपर काम कर रही है, तो आपको उसके लिए परहेज़ भी करना पड़ेगा, उसके लिए दवाई भी लेनी पड़ेगी, एक्सरसाइज भी करने की, एक्सरसाइज भी करनी पड़ेगी, जो जो डॉक्टर्स बताएंगे वो सब चीज़ आपको करनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये सब आशा करता हूँ आप ये सब फॉलो करोगे। ये सब वीडियो इसलिए बताया कि मेरे कई पेशेंट्स हैं, रोज़ मुझे उनको समझाना पड़ता है कि भाई तू रेगुलर दवाई ले, भाई तू ऐसा कर, भाई तू एक्सरसाइज कर, लेकिन कुछ करते हैं कुछ नहीं करते हैं। और, और वो डॉक्टर टू डॉक्टर फिर घूमते रहते हैं, एक डॉक्टर से दूसरा, तीसरा, चौथा, खुद को कुछ नहीं करना है। कोई यंग बच्चे लोगों को अगर आ, हम लोग बोलेंगे कि भाई तुझे रोज़ 20 मिनट एक्सरसाइज करना, सिर्फ 20 मिनट, 20 मिनट भी अगर नहीं निकाल पाते हैं तो आप जिस चीज़ के लिए, जिस शरीर के लिए आप जॉब कर रहे हो, उस शरीर के लिए ही आपके पास समय नहीं है। तो ये ऐसा नहीं चलता है। ये बच्चे लोग बोलते हैं हमारे पास समय नहीं है। अरे ऐसे कैसे, इंस्टाग्राम एक घंटा देखते हो, फेसबुक एक घंटा चलाते हो, यूट्यूब में टाइम देते हो, फ्रेंड्स के साथ चैटिंग में टाइम मिलता है और अपने शरीर के लिए वक्त नहीं है। This is not done, ये नहीं चलता है। You have to be careful. आपका कुछ रूटीन होना चाहिए, कुछ डिसिप्लिन होना चाहिए, तभी आपकी बीमारी भी ठीक होती है। अगर ये सब रहेगा तो पहली बात तो आप बीमार ही नहीं पड़ोगे। जब आप बीमार पड़ गए हो तो इसका मतलब है आपकी लाइफस्टाइल सही नहीं है। You need to improve it.
तो आज के लिए बस इतना ही। बोलने के लिए तो और बहुत कुछ है, लेकिन मुझे क्या बोलना है ये आपकी समझ में आ गया है। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। And wish you good health. Thank you very much for listening me.